अगर हमारे चैनल पर आप पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो अच्छी लगए तो लाइक करिए और दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए तो चलिए बात करते हैं अब्जुक्ट्व कोईस्टन की पहला कोईस्टन क्या कहता है पहला कोईस्टन कहता है कौन से आदेश डिक्री नहीं है तो कौन से आदेश डिक्री नहीं है इंपर्टन कोईस्टन है यहां पर यहां पर आपका यह आपसन बिल्कुल सही है उप्रोग उप्रोक्त सभी इंप्रोक्त सभी इंप्रोक्त सभी देखिए यहां पर A, B, C, D में क्या कहा गया है ध्यान से सुनियेगा ठीक है याद भी कर लेना देखिए रिट या चिका में हाई कोट दुबारा दिया जाने वाला आदेश ठीक है यह भी टिकरी नहीं है, B, Ay, C, D में कहा है उत्तरा धिकार प्रमाबपत्र प्रदाण करने वाला आदेश ठीक है यह भी C में कहा है पूर्ड़ पीट के द्वारा विधी के प्रश्न पर दिया जाने वाला फैसला और D में कहा है काल बाधित होने के कारण अपील खारीज करने वाला आदेश ये चार पॉइंट्स हैं ठीक है तो ये सारे आदेश जो है डिक्री नहीं है मतलब उप्रोग सभी E आपसन आपका यहाँ पर question number 1 में E आपसन आपका बिल्कुल सही है तो यह चारो पॉइंट्स आपको याद रखने होंगे ठीक है क्या पता अप्जिक्ट्ट्व में केवज एक option इसमें से दे दिया जाए और सब जो डिक्री है जो आदेश डिक्री है उनको डाल दें तो आपको पीट के दवारा विधी के प्रश्न पर दिया जाने वाला फैसला यह भी ज़र डिक्री नहीं है काल बाधित होने के कारण़ अपील खारीज करने वाला आदेश यह भी डिक्री नहीं है तो हमारा यह option सही हुआ question number दूसरा क्या कहता है क्या धारा 151 तो क्या धारा 151 के अंतरगत अपीलिये ने याला द्वारा नए सीरे से मुकदमे के प्रतिप्रेशण का आदेश डिक्री है तो question number दूसरे में आपको यहाँ पर B option बिल्कुल सही है नहीं question number तीसरा क्या कहता है निम्नलिक्षित में क्या सही है ठीक है तो A option कहरा प्रतिक डिक्री अपील योग्य होती है मतलब धारा 1390 B option कहरा किसी विधी के प्रश्न के अंतर ग्रष्ट होने पर डिक्री के खिलाब उच्चे नया याला में द्वतिय अपील हो सकती है परन्तु अपीलिय योग्य आदेशों से कोई भी द्वतिय अपील नहीं हो सकती है C option आदेश प्रारंबिक या अंतिम नहीं हो सकता D आदेश के लिए यहां वश्यक नहीं कि वह किसी वाद में पारित किया गया हो और E option में काव प्रोक्ट सभी तेहां पर E option आपका बिल्कुल सही है Question number 3 में E option आपका बिल्कुल सही है क्या कहरा आप प्रश्ण में कि मदलब निम्लिकित में से क्या सही है तो यह सारे points सही है जो भी कहा गया है मदलब आदेश प्रारंबिक या अंतिम नहीं हो सकता याद रखिए सारे points आदेश के लिए यहाँ आवस्यक नहीं है कि वह किसी वाद में पारित किया गया हो ठीक है फिर किसी विदी के प्रस्ण में अंतर ग्रस्ट होने पर डिकरी के खिलाफ उचने आयाले में दोतीय अपील हो सकती है परंतु अपीलिय योग आदेशों से कोई भी दोतीय अपील नहीं हो सकती है ठीक है और प्रतेक डिकरी जो है अपील योग योग होती है और वो धारत यान नबे में होती है ठीक है तो निम्रिकित में क्या सही है तो उप्रूप्त सभी ठीक है यह आपसन आपका सही है कोशन नमबर 3 में सारे पॉइंट्स याद रखने हैं आपको कोशन नमबर 4 क्या कहता है निर्डीत रिडी परिभासित है तो यहाँ पर आपका ए आपसन बिल्गुल सही है धारा दो दस धारा दो दस ठीक है निर्डीत रिडी परिभासित है तो धारा दो दस के अंतरगत परिभासित है याद कर लिजे कि निर्डीत रिडी जो है वो परिभासित किया गया है धारा दो दस में question number 5 में कहा गया है लगवाद नयायाले का धन संबंधित छेतर अधिकार है तो संबंधित छेतर अधिकार है यहाँ पर ए आपसन सही है 25,000 कितना? 25,000 ठीक है? और number 6 क्या कहता है वहवाद वहवाद जिसमें संपत्ती संबंधी या पद संबंधि अधिकार प्रतिपादित है सीविल प्रकृतिका वाद है या कथन उलिखित है तो यहाँ पर आपका बी आपसन बिल्कुल सही है धारा नौ के इस पेश्टी करण एक में मतलब बी आपसन आपका सही है याद कर लीजिए हर से कसला हुसिए नमबर सयवएं कि कौंसा प्रकेटि का नहीं है कौन सा बशाण करकेटि का नहीं दैड़न तोयहां पर स्फास़। में आपका बी एप्सन बिल्कुल सही है किसी वाहिए में या धर्मिक संस्कार एवम उत்साओ का मुख़ ने मतकर प्रशन है ठीक है तो question number 7 में आपका B option सही है याद करकने योग बहुत important point है ठीक है बात करते है question number 8 की question number 8 क्या कहता है धारा 10 मतलब विचार अधीन मामला के अंतरगर ठीक है तो धारा 10 के लागू होने के लिए आवस्यक्स अरते हैं हैं तो यहां पर question number 8 में आपका कौन सा अप्संस यह question number 8 में आपका यह option बिल्कुल सही है ठीक है मतलब उप्रोक्त सभी जो भी धारा 10 के लागू होने के लिए आवस्यक्स अरते हैं तो यह सारे सर्थ जो है संस्तित वाद तथा पश्चात वर्तिवाद के प्रतक्षता और सारता विवाद विसे एक जैसे हो भी में कहता है कि ऐसा वाद उन्हीं पक्चकारों के मद है या फिर ऐसे पक्चकारों के मद है उत्पन हुआ है जिनसे वियुत्पन अधिकार के अधिन वे या फिर उनमें से कोई दावा करते हूं और सी में कहा है वह नयायाले जिसमें पूर्वतन बाद संसित किया गया है और पस्चातवर्ति बाद में अनुतोष प्रदान करने के लिए सक्षम हो या अधिकारिता रखता हो ठीक है फिर इसके बाद D में कहा गया पूर्वतन संसित बाद उसी नया नयायाले में अथमा भारत की सीमाओं से परे किसी ऐसे नयायाले में जो किंद्री शरकार द्वारा इस्थापित किया गया है और वैसी ही अधिकारिता रखता है अथमा उचतम नयायाले में लंबीत हो ठीक है यह सारे सही है तो इसका मतलब आपका question No.8 में आपका यहाँ इ धारा दस के प्रावधान मतलब जो आदेश सात्मक प्रकेत के हैं ठीक है तो धारा दस के प्रावधान किस पर लागू नहीं होते हैं आपको यह बताना है तो यहां पर आपका यह आपसन बिल्कुल सही है उप्रोग तो सभी प्रोग सभी तो सारे पॉइंट्स याद रखने हैं यहां पर भी सही है मतलब यह सारे पॉइंट्स हैं जो धारा दस के प्रावधान पर लागू नहीं होते हैं ठीक हैं तो देखें उत्तर प्रदैस अधिक्तम जोद सीमा आरूपड अधिन्यम के अधिन कारेवाहिया बी में कहता है कि बेदखली का वाद ठीक हैं सी में कहता है निस्पादन कारेवाहिया और डी में कहता है जहां दोनों कारेवाहिया वाद ना हो ठीक हैं तो यह सारी चीजें हैं जो जिन पर जो है लागू नहीं होता है धारा दस के प्रावधान ठीक हैं या ऐसे कहिए जो यह सारे पॉइंट्स ऐसे हैं जो धारा दस के प्रावधान पर लागू नहीं होते हैं तो प्रोप्त सभी सही है यहां पर क्वेशन नम्बर 10 की बात करते हैं क्वेशन नम्बर 10 कहता है कुशन योजन और आसन योजन के संब्द में कौन सा आदेश है तो यहां पर आपका आप समय बिल्कुल सही है कि अधेश एक का दो फंग कि आई होब कि आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई जो तो लाइक करिएगा अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयर करें और अगर चैनल पर पहली बारा है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए ठीक है तो चलिए दोस्तों अब हम आप से नेक्स वीडियो में मिलेंगे बहुत बहुत धन्यवाद